एक तरफ sachin pilot जल्द से जल्द सरकार में मंत्रिमंडल विस्तार और राजनीतिक नियुक्तियों पर काम करना चाहते हैं, तो दूसरी तरफ PCC चीफ गोविंद सिंह डोटासरा अब असंतुष्ट महसूस कर रहे हैं। सबसे बड़ा कारण बताया जा रहा है कि PCC चीफ गोविंद सिंह डोटासरा की बात अपनी ही सरकार के मंत्री भी नहीं मान रहे हैं। जानिए पूरी खबर हमारी इस खास रिपोर्ट में। वहीं दूसरी तरफ sachin pilot ने कहा है कि कार्यकर्ताओं के दम पर ही पार्टी सत्ता और संगठन में आई है, इसी कारण जल्द से जल्द पार्टी से जुड़े कार्यकर्ताओं को उचित पद और प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए, लेकिन सरकार में ऐसा नहीं हो रहा है। वहीं दूसरी तरफ sachin pilot ने कहा है कि जल्द से जल्द मंत्रिमंडल विस्तार भी करना चाहिए और मैंने इस काम पर कई नेताओं को अवगत भी कराया है। अब देखने वाली बात यह है कि sachin pilot को कब से कब सरकार में एडजस्ट किया जाएगा। वहीं दूसरी तरफ ashok gehlot क्या कुछ बड़ा निर्णय लेते हैं। दूसरी तरफ अपनी ही सरकार में PCC चीफ गोविंद सिंह डोटासरा भी अब एडजस्ट महसूस करने लगे हैं। यानी कुल मिलाकर बात की जाए तो दो महीने में ही PCC चीफ गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा है कि सरकार में बैठे ऐसे और भी कई मंत्री हैं जो कि मेरी बात नहीं मान रहे। वही अब एक बड़ा धमाका होने वाला है, यानी कि PCC चीफ गोविंद सिंह डोटासरा भी अपने पद से असंतुष्ट महसूस कर रहे हैं, क्योंकि सरकार में बैठे कई ऐसे लोग भी हैं जो गोविंद सिंह डोटासरा की बात नहीं मान रहे। लेकिन ऐसा sachin pilot के कार्यकाल में नहीं देखने को मिला था। लेकिन PCC चीफ गोविंद सिंह डोटासरा का दर्द भी अब सामने आ चुका है, क्योंकि PCC चीफ गोविंद सिंह डोटासरा खुलकर निर्णय नहीं ले रहे हैं, उनको दबाव में निर्णय लिया जा रहा है। अब देखने वाली बात यह है कि गोविंद सिंह डोटासरा अब क्या कुछ बड़ा निर्णय लेते हैं। लेकिन फिलहाल गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा है कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि सत्ता और संगठन के दबाव में काम करते हैं। अब sachin pilot जल्द से जल्द विस्तार चाहते हैं तो दूसरी तरफ गोविंद सिंह डोटासरा फ्री हैंड चाहते हैं। अब देखने वाली बात यह है कि अब दोनों नेताओं का क्या कुछ होता है। वहीं कांग्रेस में एक बार फिर बगावत के सुर तेज हो गए हैं। अब लगता है कि पार्ट टू जल्द ही शुरू हो जाएगा। वहीं दूसरी तरफ sachin pilot ने कहा है कि जल्द से जल्द सरकार सत्ता और संगठन में विस्तार करे ताकि आगामी समय में सरकार में कार्य भी हो सके। वही तीन साल बाद चुनाव है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो शेयर और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। धन्यवाद।